Hello friends, I hope that you all are doing well. So here in this video today, we will be doing an activity on subtracting polynomials. तो जहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने दो polynomial लिये हैं. जो पहला polynomial है वो है 2x² plus 2x minus 1 और तो second polynomial है वो है x² minus x plus 3. तो जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं? हम 2x² plus 2x minus 1 में से x² minus x plus 3 को subtract कर रहे हैं. तो यहाँ पे जहाँ हम subtraction करेंगे polynomials का, वो हम करेंगे algebraical tiles की help से. तो यहाँ पे यह मैंने 3 sets लिये हैं algebraical tiles के. जो मेरा पहला set है, वो है square shape में, जो बड़ा square है, जिसमें यह मेरा x² को represent करता है. जिसमें blue color indicate करता है मेरा plus x² और red indicate करता है मेरा minus x². Fine. जो second set है मेरा यहाँ पे, rectangular shape में है, जिसमें यह जो rectangle है मेरा x को represent करता है, और green portion indicate करता है plus x को, और red portion indicate करता है minus x को. Fine. और जो third set है, वो है यहाँ पे, मेरा छोटा square है, जिसमें यह जो square है मेरा छोटा, यह 1 को represent करता है, जिसमें white portion indicate करता है plus 1 को, red portion indicate करता है minus 1 को. Fine. तो आईए इन दोनों polynomials को algebraical ties की form में लिखते हैं. तो जो मेरा पहला polynomial है, वो है मेरा 2x² plus 2x minus 1. तो 2x plus 2x² क्लम क्या करेंगे यहाँ पे, दो बड़े square लेंगे, क्योंकि यह मेरा x² है, तो यह मेरा x² हो गया, अब क्योंकि 2x² है तो मैंने यहाँ पे एक और x² ले लिया, तो x² plus x² मेरा क्या हो गया, 2x². blue portion में यह लिया है, क्योंकि मेरा plus 2x² है, ठीक है, आगे है मेरा plus 2x, तो plus 2x क्लम क्या करेंगे यहाँ पे, दो rectangular tile लेंगे, और green portion को उपर की दरफ रखेंगे, क्योंकि यह मेरा x को represent करता है, ठीक है, तो यहाँ आप मैंने 2x ले लिये, x plus x मेरा क्या हो गया, 2x हो गया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मेरा क्या है, माइनस 1, तो माइनस 1 के लिए मैं क्या करूँगा, एक छोटी tile लोगा ही, यह भी square shape में है, और इसमें red portion को उपर की दरफ रखेंगे, क्योंकि मेरा यहाँ पे माइनस 1 है, तो आप देख सकते हैं, मैंने पहले polynomial को यहाँ पे, algebraical tile की form में लिख लिए है, 2x, plus 2x square, plus 2x, minus 1, तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मेरा क्या है, minus का sign है, जो second polynomial है, वो है x square, minus x, plus 3, अब क्योंकि हम यहाँ बेश्प्रेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो हम यहाँ, हमें पता है, कि minus into plus क्या होता है, मेरा minus होता है, तो minus into, मेरा plus x square क्या हो जाएगा, minus x square, तो minus x square क्या करेंगे हैं आपी, एक बड़ी red tile लेंगे, यह मेरा किसको रिप्रेण करता है, minus x square को, यह मेरा minus x square हो गया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो minus into minus x कितना हो जाएगा है मेरा plus x क्योंकि minus into minus क्या होता है मेरा plus होता है यहाँ पर हम क्या करेंगे एक rectangle tile लेंगे और green portion को उपर की दरफ रखेंगे ठीक है क्योंकि मेरा minus into minus क्या हो गया plus x तो मेरा plus x हो गया आगे बढ़ते हैं तो यह मेरा plus 3 है square shape में tile लेंगे और red portion को उपर कितार पकेंगे तो मेरा क्या हो गया? minus 1 minus 1 minus 1 तो मेरा क्या हो गया? minus 3 तो आप देख सकते हैं यह आप उन्हें दोनो polynomials को elliprical tiles की form में लिख लिया है यह मेरा क्या हो गया? plus 2x square plus 2x minus 1 और यह मेरा क्या हो गया? minus x square plus x minus 3 तो आईए अभी इन्हें दोनो polynomials को solve करते हैं तो मेरा क्या हो गया? यह मेरा plus x square हो गया यह मेरा minus x square हो गया तो मेरा plus x square और minus x square क्या हो जाएगा? मेरा 0 हो जाएगा means यह plus x square और minus x square क्या हो गया? आपस में cancel हो गया? यह क्या होग गया, मेरा 0 हो गया ठiक है, तो हमारे पास क्या रहेए, कहबल यहापे plus x स्कोया है, आगे बढ़ते हैं here पे मेरे पास देखें, यह मेरे plus 2 x है, और यह x है देख सकते हैं, तीनो के color क्या है same है, green है, मिस तीनो क्या है मेरे प्लस क्या है तो यह मेरे टोटल कितने हो गया 1, 2, 3 3x हो गया ठीक है आगे बढ़ते हैं यह मेरा क्या है छोटी जो टाइल है यहाँ पे गया है माइनस 1 यह मेरा क्या है माइनस 3 तो माइनस 1 और माइनस 3 कितना हो जाएगा मेरा माइनस 1 और माइनस 3 कितना हो जाएगा माइनस 4 हो जाएगा ठीक है तो हमारा answer क्या हो गया बड़ा x2 कितना है मेरा x2 देख सकते हैं 1x2 है मेरा blue कलर का तो यह x2 हो गया प्लस जो rectangle टाइल कितनी बची है मेरी 1, 2, 3 यह क्या हो गया 3x ठीक है क्योंकि मिनस 1, मिनस 3 मेरा क्या था मिनस 4 मेरा answer क्या हो गया x2 प्लस 3x मिनस 4 fine so I hope that you must have liked this activity at the same time now we are clear how we subtract polynomials so I request you to share this video with your friends at the same time like this video and subscribe to my channel for my more videos and keep watching my videos thank you so much for watching this video